ह situação है कि आप कि हैं cach high तो आज से हम लोग सुरू कर रहे हैं एडवांस कंप्यूटर नेटवर्किंग टो इस एडवांस कंप्यूटर नेटवर्किंग में मैं क्या आपको पढने हुला हुँ चलो मैं एकस्पेन करता हूं introduction about computer networking हम पढ़ेंगे उसके बाद में networking के लिए कुण कुण से devices लगते हैं जैसे switch क्या है, hub क्या है, router क्या है, modem क्या है, web क्या है इसके बारे में मैं आपको यहाँ पर explain करूँगा उसके बाद में land क्या है, local area network, man metropolitan area network, van wide area network यह क्या होता है यह सब network के types होते हैं, तो इसके बारे में मैं explain करूँगा, उसके बाद में, जैसे हम लोग कोई भी computer को network में जब हम लोग लाते हैं, तो उसको identify करने के लिए address दिया जाता है, इसको बोलते हैं, हम लोग IP address, तो internet protocol address, यह protocol address क्या होता है, इसके कितने types होते हैं, IP version 4, IP version 6, इसके बारे में full 2 यहाँ पर explain करूँगा आपको, उसके बाद में cabling क्या है, मतलब computer को network में कर लाना है, तो दो type का media यूज किया जाता है, guided और unguided, तो guided media के उसका crimping कैसे किया जाता है, जैसे कि cross cable, state cable कैसे बनाते हैं, वो भी मैं explain करूँगा, उसके बाद में OSI reference model, OSI reference model बहुत important होता है computer networking में, तो किस तरह किसे हमारा data एक network से दूसरे network में transfer होता है, यह मैं यहाँ पर cover करूँगा, total 7 layer होती है, यह तो total 7 layer को मैं यहाँ पर cover करवा क पर दूँगा, उसके बाद में lab कैसे बनाते हैं, मतलब computer lab किस तरह किसे बनाई जाएगी, उसका पूरा practical part में यहाँ पर आपको बताऊँगा, यह सब operating system यूज करके किस तरह किसे lab को create किया जाता है, यह मैं practically बताऊँगा, उसके बाद में subnetting का भी topic आएगा, IP address के अंदर में वो भी cover होगा, उसके बाद में अगर topology, मतलब क्या होता है, topology यह एक grouping of computer भी बोल सकते हैं, यह पिर हम topology मतलब क्या होता है, arrangement of computer भी हम लोग बोल सकते हैं, topology means arrangement of computer, इसमें physical topology and logical topology को मैं cover करवा कर दूँगा, उसके बाद में protocols भी हम पढ़ेंगे, ping, IP, TCP, UDP, SMTP, FTP, T तो lots of protocols है, 65,535 protocols है, इसमें से important protocols को मैं cover कराऊंगा, उसके बाद में dry को share करना, folder share करना, printer share करना, और उसके उपर में security implement करना, यह सब कुछ भी हम लोग इसके अंदर cover करेंगे, उसके बाद में workgroup configuration, domain configuration, पूरा practical होगा, उसके बाद में software level, firewall configuration, और operating system को remotely install करना, ठीके, तो यह है, option, remotely OSCOM कैसे install करेंगे, उसके बाद में group policy implement करना, उसके बाद folder का redirection करना, कि data जैसे server, client to server में automatic किस तरह किसे जाएगा, उसके बाद में deployment करना, delegate control, ठीके, बहुत advanced level के chapters है, जो मैं यहां पर cover करने वाला हूँ, उसके बाद में network management, यह आप network के अंदर में multiple PCs है, तो उसको remotely किस तरह के से manage करेंगे, चायो PC LAN में हो, या WAN में हो, उसके पूरे concept हम लोग network management के अंदर में cover करेंगे, उसके बाद में monitoring करना, network में जो PCS लगे होए, devices लगे होए, उसके monitoring हम पढ़ेंगे, ADS installation, active direct domain controller, create करना, जिससे हमारा domain controller बनेगा, उसके बाद में IIS, FTP, DSP, print server, DNA server, किस network, network के तुरू हमनों data का किस तरह किसे backup लेते हैं, उसके बाद में file systems है, and fat और NTFS के बारे में हम देखेंगे, उसके बाद mac address क्या होता है, ये भी हम जानेंगे, और mac address किस तरह किसे change किया जाता है, logically वो भी हम देखेंगे, multiple IP address, एक PC में एक LAN card पर कैसे assign करते हैं, वो भी मैं यहाँ पर cover करूँगा, उसके बाद में internet wizard किस सरके से बनाते हैं, wireless networking क्या होता है, उसके बाद में any computing devices क्या होते हैं, KVM switches क्या होते हैं, biometrics CCTV cameras, इन सब का configuration मैं बताऊँगा, ठीक है, तो ये जो course है, ये है advanced networking का course, ये पूरे series के अंदर में, मैं step by step practically cover करने वाला हूँ, ठीक recording मैं सब कुछ पढ़ाने वाला हूँ, ओके और अब अगर आपको लगता है, कि ये online video से सारे concept आपके clear नहीं हो पा रहे हैं, तो आप लोग classroom training के लिए, आप मुझे call कर सकते हैं, या पिर आप चाहते हो कि आपको online training करना है, तो online training इससे भी ज्यादा step by step मैं पढ़ाता आप apply कर सकते हो, यह मेरा number है, यह website है, आप उसमें number पर call कर सकते हैं, website को widget कर सकते हैं, ठीक है, thanks for watching